हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग और कैसी चल रही है आपकी तैयारी? एग्ज़ाम आ रहा है पास में, तो और ज़्यादा तैयारी को अपनी और मजबूत कर दो। और उस मजबूत तैयारी के लिए आपको होना पड़ेगा क्या? मेंटली स्ट्रांग। और मेंटली स्ट्रांग आज हमारा twelfth day, twelfth day of secret of super student है, जिसमें मैंने बताया था आपको कि मैं 21 दिन तक आपको 21 कंसेप्ट बताऊंगा और जिसको आपने इंटरनलाइज कर लिया तो ये मेरी गारंटी है कि आप जैसे पहले थे उससे बेटर स्टूडेंट हो जाओगे। ठीक है, बहुत सारे लोगों का कमेंट आया, तो देखो उन सभी पॉजिटिव कमेंट्स के लिए thank you. आप सभी मेरे छोटे भाई बहन हो और उसके लिए आपको बहुत सारा प्यार, बहुत सारी ब्लेसिंग्स और बहुत सारा मतलब गाइडेंस मेरी तरफ से आपको हमेशा मिलता रहेगा। अब कुछ लोगों के कमेंट आते हैं कि सर ये चीज़, अरे ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि आपको देखो हिस्ट्री पढ़ाने वाले तो बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, ज्योग्राफी हज़ार लोग पढ़ा देंगे, कोई भी पढ़ा सकता है। मैं आपको वैसी चीज़ इसलिए नहीं पढ़ाना चाहता क्योंकि ये चीज़ें आपको नहीं पता। इन चीज़ों से आप एक बार कमेंट सेक्शन में देखो मेरे छोटे भाई बहनों ने कितना लिख रखा है कि उनको कितना फ़ायदा हुआ है, वो चीज़ आप ना समझो। मैं हिस्ट्री पढ़ाने को तो आपको ना एक दिन में पूरी हिस्ट्री पढ़ा दूँ और ऐसी याद करवा दूँ कि मतलब आप तो ऐसे बोलोगे यार ये तो हम भूल ही नहीं पा रहे हैं, तो मतलब लेकिन वो तो आपको करवाने के लिए बहुत सारे लोग हैं, लेकिन ये चीज़ है ना <clears throat> मैं जब तैयारी करता था तो मुझे तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी, मुझे पता ही नहीं होता था कि क्या करना है क्या नहीं करना। ठीक है, तो अब हम देखते हैं <clears throat> कि आज का हमारा जो ट्वेल्थ कंसेप्ट है ना, वो कंसेप्ट है कि आपको नहीं कहना पड़ेगा। क्या नहीं? नहीं, आपको बहुत बार है ना इस प्रिपरेशन के दौरान आपको इस चीज़ के लिए कहना पड़ेगा नहीं। और मतलब आप किसको कहोगे, ये बड़ा डाउट है सर कि किसको कहें हम नहीं बोलना है। तो सबसे पहले ना कुछ लोग होते हैं आपकी ज़िंदगी में जिनको आपको बोलना होता है। अब उन लोगों की तीन ही कैटेगरी होती है, या तो वो फैमिली के लोग हों या फ्रेंड्स हों या अननोन हों। ठीक है, तो अब इनको तो बड़ा आसान है, मतलब अननोन वालों को तो बोल देंगे कि ना भाई साहब आप रुको, आप मेरे को परेशान मत करो, नो। लेकिन इन फैमिली और फ्रेंड्स वालों को, इनको बड़ा बड़ा मुश्किल है। तो अब ये फैमिली वाले बोलेंगे कि भाई मैरिज में आओ, फ्रेंड्स भी बोलेंगे नहीं कि यार पार्टी में चलो, फ्रेंड्स बोलेंगे कि आ जाओ बाहर घूमने चलते हैं, पार्टी करते हैं, दारू पीते हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़। और ये कॉमन है आज के टाइम पे, और मैं ये भी नहीं कहता नहीं करनी चाहिए, लेकिन इससे क्या होगा ना, आपका कंसंट्रेशन ब्रेक हो जाएगा, आपकी जो कंसिस्टेंसी है वो ब्रेक हो जाएगी। पहले हमने पढ़ा था ना, consistency is better than the intensity, तो ये चीज़ें आपकी ब्रेक हो जाएंगी। तो आपको फैमिली और फ्रेंड्स में बहुत बार ऐसा होगा कि जिसमें आपको लगेगा कि आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, तो वहाँ पे आपको नो बोलना पड़ेगा। दूसरा, कुछ आपके जीवन में इस प्रिपरेशन के टाइम पे ना अननोन लोग आएंगे। अननोन लोग कौन होते हैं? जिनको आपको नो बोलना है, जो अनएथिकल कोचिंग्स हैं। आजकल क्या है, किसी का भी जिसका भी एग्ज़ाम नहीं निकला ना, वो भी मतलब कि ये स्टार्ट हो जाते हैं कि आप ना मतलब इस तरीके से ये करो वो करो। लेकिन उनमें से बहुत सारे लोग अच्छे होते हैं जो बेचारे अपना एक्सपीरियंस, बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस होता है, उसको शेयर करते हैं ताकि जो उनके छोटे भाई बहन हैं वो गलती ना करें।
लेकिन बहुत सारे लोग अनएथिकल भी होते हैं, बच्चों को मतलब कि फाइनेंशियल स्ट्रेस दे देते हैं। जिस टाइम पे बेचारों को ना मतलब अपना दिमाग लगाना होता है ना पढ़ाई के अंदर, उस समय वो सोच रहे होते हैं मेरे पैसे ख़राब हो गए, मैंने इसको पैसे दे दिए, उसको पैसे दे दिए। तो इन अनएथिकल कोचिंग वालों के जो भी प्रोग्राम आए और इनके जो भी ये फियर साइकोसिस जब भी क्रिएट करें ना, उसको क्या बोलोगे आप? नो। तो अभी तक आपने कितने नो बोले? फैमिली वालों को बोला नहीं, फ्रेंड्स को बोला नहीं करूँगा मैं पार्टी, नहीं मेरे को घूमना किसी के साथ। फिर आपने कोचिंग वालों को बोला अनएथिकल नहीं, एथिकल कोई भी चीज़ है तो मैं रेडी हूँ, अनएथिकल चीज़ के लिए मैं नहीं हूँ। तो आपने इतना नो कर दिया। फिर अब आगे चलते हैं कि कुछ इमोशंस होते हैं जिनको नो करना है। भाई डरना नहीं है यार, तुम्हें क्यों डरना है? तुम ये मानो यूपीएससी की तैयारी करने भी आए हो, बाई चांस यदि तुम्हारा सक्सेस नहीं मिलती तुम्हें, तो भी मैं ये बता रहा हूँ तुम एक बहुत बढ़िया इंसान बनोगे। तुम यदि एक बिजनेस करने वाले थे, दो साल यूपीएससी की तैयारी करने के बाद बिजनेस करोगे तो ज़्यादा सक्सेसफुल होगा, एक टीचर बनोगे तो ज़्यादा सक्सेसफुल टीचर बनोगे, एक अच्छे सिटीजन बनोगे यार। तो डरना नहीं है इस तैयारी में, आपके पास है ना लूज़ करने के लिए कुछ नहीं है। जो भी कुछ हासिल करोगे ना तो वो केवल है ना हासिल, एकदम बढ़िया चीज़ ही हासिल होगी आपको। और मैं बोल रहा हूँ ये तैयारी वर्थ इट है, डरना नहीं है। मजबूती से अंदर अपने विश्वास रखो कि ना सर लड़ जाऊँगा, मर जाऊँगा, जीत के आऊँगा यहाँ से। फिर एंग्जाइटी, एंग्जाइटी क्या होती है? मतलब अपने सोचते रहते हैं कि सर वो कितनी तैयारी कर रहा है, वो तो ना पाँच अटेम्प्ट से दे रहा है, वो तो आईआईटी वाला है, वो तो आईआईएम वाला है, उसकी तो ऑल इंडिया फाइव रैंक थी, उसकी तो टेन रैंक थी। अरे भाई उनकी तैयारी से क्या है, ये इतनी एक पूरी जर्नी है, उसको आपको कवर करना है। तो उसमें आप कहीं से भी ना मतलब कि आप अपने उस पर ध्यान दो कि आपको यहाँ से यहाँ तक जाना है, तो उस चीज़ के ऊपर केवल ध्यान दो। दूसरा क्या कर रहा है उसके ऊपर आपको ध्यान नहीं देना। तो अब आपको किन दो जो इमोशंस हैं जिनको मेजरली आपको नो बोलना है, तो वो तो एक फियर कि डरना नहीं है, दूसरा ना दूसरे को देख के घबराना नहीं है कि भाई वो कहाँ तक जा रहा है, सर उसकी तैयारी कितनी है। आपकी ये जर्नी है, आप यहाँ पे खड़े हो ना तो आप इसको यहाँ देखो, कोई दूसरा यहाँ है, कोई यहाँ है, कोई यहाँ है, कोई यहाँ है, इसको देख के ना परेशान कुछ भी मत हो, ठीक है। तो इमोशंस को अपन ने कर दिया। अब जीवन में कुछ सिचुएशंस भी ऐसी आती हैं जिनको ना अपने को ना मतलब कि नो बोलना है। वो सिचुएशंस कौन सी है? पहली सिचुएशन है ओवर थिंकिंग। ये अपने एक ना प्रॉब्लम होती है, पता भी नहीं चलता। इसमें ना ओवर थिंकिंग को आपको क्या बोलना है? नो। लेकिन ओवर थिंकिंग जैसे आप किसी सब्जेक्ट के ऊपर थिंक कर रहे हो, कोई ना कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के ऊपर आप थिंक कर रहे हो, किसी टॉपिक के ऊपर थिंक कर रहे हो, तो वो तो फिर भी ठीक है। लेकिन है ना ये ओवर थिंकिंग किन तीन चीज़ों के बारे में नहीं करनी। अब आज से आप जब भी ना कुछ भी दिमाग के अंदर थॉट्स चलें, थिंकिंग हो, तो उस समय सोचना कि मेरी थिंकिंग कौन सी कैटेगरी से है। यदि वो पास्ट के बारे में है तो बोल दो नो। आप यदि चिंता करके यार पुरानी वो बंदी थी मेरे को छोड़ के चली गई, पुराने टाइम पे यदि मैं अटेम्प्ट में ये कर लेता तो ये हो जाता, पुराने वाले पेपर में बस एक नंबर और आ जाता तो मैं आज मेंस लिख रहा होता, इस तरीके की चीज़ें नहीं करनी, नो।
यदि वो चीज़ फ्यूचर से रिलेटेड है तो नो। फ्यूचर से रिलेटेड कैसे, मैं IAS बन गया तो ये कर दूंगा, मैं आईपीएस बन गया तो वो कर दूंगा, और मैं ये गाड़ी चलाऊंगा और मैं वो करूंगा, इस तरीके की यदि कोई भी थिंकिंग है तो नो। आज के टाइम पे जब जहाँ पे है ना हर यूट्यूब चैनल पे ना फालतू की चीज़ें आ रही है ना, तो ये फ्यूचर ओवर थिंकिंग है ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चों की बन चुकी है। तो इसको आपको क्या करना है, नो। तीसरी, जो चीज़ें आपके आउट ऑफ कंट्रोल हैं, अब मेरा ऑप्शनल सर कैसा परफॉर्म करेगा, सर मैं गांव के अंदर हूँ, मेरे साथ पढ़ने वाला कोई नहीं है, तो ये चीज़ें आपका ना आउट ऑफ कंट्रोल है भाई। अब आपके पास ना पढ़ने वाला कोई नहीं है तो आपके कहीं आ नहीं सकता पढ़ने के लिए। यार अब मैंने कहा देखो गाइडेंस की कमी आपको रहने नहीं दूंगा, इतनी गाइडेंस आपको कहीं और मिल जाए तो मेरी गारंटी है। आपको हर टॉपिक के ऊपर बता रहा हूँ, तो गाइडेंस मिल गई। अब आप बोलो सर मेरे पास पेन नहीं है, मेरे पास कॉपी नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, तो अब उन सभी शिकायतों का देखो इलाज नहीं होता। इसलिए ना एक है ना बड़ी ऐसी शायरी याद आ रही है इस चीज़ पे, सुना दो। चलो, वो शायरी ये है कि जो बीत गया उसको सोचा नहीं करते, जो बीत गया उसको सोचा नहीं करते, जो पा लिया उसे खोया नहीं करते, जो पा लिया उसे खोया नहीं करते, सफलता उन्हीं को मिलती है, सफलता उन्हीं को मिलती है जो अपने वक्त और हादसों पे रोया नहीं करते। ठीक है, तो अपनी सिचुएशंस पे रोना करो बंद, इनको बोलो नो, मुझे करनी है मेहनत, और वापस से मेहनत करने लग जाओ। और एक सिचुएशन और होती है जहाँ पे आपको ना नो बोलना है। जब आप एकदम डाउन होते हो तब आपको लोग बोलते हैं आपके ना जो मतलब इसमें क्या होता है ना कि आपके जो मतलब कि बहुत है ना अच्छे दोस्त होते हैं ना वो आते हैं, आपकी फैमिली वाले लोग आते हैं, आपकी कोचिंग वाले लोग आते हैं, ठीक है बेटा मतलब नहीं हुआ तो इस चीज़ को छोड़ दे या ये चीज़ मत कर। जब आप डाउन होते हो ना तो आपको वो सिम्पैथाइज़ करते हैं, आपको ऐसे सोचते हैं कि ना ये कुछ गलत एक्शन ले लेगा, तो उस चक्कर में वो आपको ना मतलब कि ना वो कि आपका टारगेट change कर ले या कुछ भी कर ले, या फिर आपको ना मतलब कि इस तरीके से करती है कि आपकी हिम्मत होती है कि अब हिम्मत नहीं होती तैयारी करने की और आपको लगता है कि क्विट कर दूँ। उस टाइम पे आपको बोलना है नहीं मैं क्विट नहीं करूँगा। वो सचिन तेंदुलकर वाला ना मतलब कि जो आपके अंदर एटीट्यूड आना चाहिए, क्या आना चाहिए सचिन तेंदुलकर वाला कि मैं खेलेगा, क्या करेगा, मैं खेलेगा। तो आपके अंदर ये मैं खेलेगा वाला एटीट्यूड है ना हमेशा रहना चाहिए। नो क्विट वाला एटीट्यूड हमेशा आपके अंदर रहना चाहिए, कभी हार नहीं मानने वाला एटीट्यूड आपके अंदर रहना चाहिए। मतलब आपको बहुत सारी चीज़ों को नो बोलना आना चाहिए। और आप देखोगे ये गलतियाँ मैं तो खुद मानता हूँ कि मैंने ये गलती की थी, जनरली फ्रेंड्स को मना नहीं कर पाता था, ठीक है, तो वो मेरी एक गलती हो जाती थी। और जब मैं डाउन होता था ना तो मेरे ये ना मतलब कि एक ऐसे लगता था पाँच सात दिन के लिए पढ़ाई छोड़ देता था, फिर वापस आता था मैं खेलेगा मैं खेलेगा। लेकिन है ना आपको एक भी दिन ख़राब नहीं करना। तो ये सारी सिचुएशन अपनी है जिनके ऊपर आपको कंट्रोल में रखना है कि आपकी फैमिली को कंट्रोल में रखो कि मेरे को डिस्टर्ब मत करो, फ्रेंड्स को बोलो मेरा साथ दो, कोचिंग अनएथिकल कोचिंग वालों को समझाओ बेटा मैं बहुत तेज़ हूँ, फियर नहीं करना, एंग्जाइटी नहीं करनी, अपने आप को समझाओ ये चीज़, खुद को कभी भी ओवर थिंक नहीं करना किसके बारे में, जो बीत गया वो बीत गया, जो आने वाला है वो हमें पता नहीं है, जो बाहर है हमारे हाथों से उसका हम कुछ कर नहीं सकते। और जब आप डाउन हो तो हमेशा याद रखना, लाइफ हमेशा एक साइन वेव की तरह होती है। किसकी तरह? साइन वेव की तरह, कभी टॉप पे कभी डाउन, कभी टॉप पे। जब यहाँ पे हो तो सोचना एक बहुत ही बड़ी सफलता आपका इंतज़ार कर रही है, एक बहुत ही बड़ा मंजिल आपका इंतज़ार कर रहा है। तो जब भी गहरी रात होती है उसका सूर्योदय ना उतना ही चमकने वाला होता है। तो मैं आपको यही कहूँगा, लगे रहो, हार नहीं माननी, जीत के आना है। जय हिंद।